ये जो मेरी गरिमा, चाँद बोल रहे हैं, हाँ, so the moon is singing this song. So चाँद कह रहा है ये जो मेरी गरिमा है ये तेरा प्रतिबिंब, ये मून सन को बोल रहा है। फैक्चुअली करेक्ट इसलिए ये लाइन क्योंकि चाँद की अपनी तो रोशनी है नहीं, जो उसकी रोशनी हम इतनी खूबसूरत उसकी महिमा देखते हैं चाँद की, वो रोशनी एक्चुअली सूर्य की है, वो रिफ्लेक्ट कर रहा है। सो वो बोल रहा है ये जो मेरी गरिमा है ये तेरा प्रतिबिंब, ये तेरी लाइट है जिसको मैं प्रतिबिंब की तरह, as a reflection I am just emitting this, but it is your light. So चाँद क्रेडिट नहीं ले रहा अपनी खूबसूरती का, चाँद अपनी अचीवमेंट का, सो कॉल्ड, अगर हम इसको अचीवमेंट बोलें, वो उसका क्रेडिट नहीं ले रहा, वो निरंतर बोल रहा है सूर्य को कि ये गरिमा जो मेरी कहला रही है ये तुम्हारा प्रतिबिंब है, तुम्हारी रोशनी का प्रतिबिंब है ये। मेरे देखे चाँद की ये रो-, ये, ये लाइन ने चाँद को और उसकी कंप्लीशन को और बढ़ा दिया, उसकी पूर्णता को और निखार दिया। फिर हम अपनी ज़िंदगी पे आते हैं चाँद से क्लू लेके और देखते हैं कि ये पूर्ण हो क्यों नहीं पा रहे हम फिर से। हाँ, अभी अब हम अपूर्णता का दूसरा एंगल उठा रहे हैं। हम कैसे ऑपरेट कर रहे हैं जीवन में, हर चीज़ का क्रेडिट लेते हुए या हर चीज़ का क्रेडिट बांटते हुए? हेलो, कुछ मुश्किल प्रश्न उठा रहा हूं मैं आज इस, इस सत्संग में। व्हाट टू डू, रास्ता वहीं से निकल रहा है। Are we giving credit to whatever happening in our life? उसका, उसका क्रेडिट हम किसी सूर्य को दे रहे हैं या उसका पूरा का पूरा क्रेडिट हम खुद पकड़ के संभाल के रख रहे हैं? कल कुछ मित्रों के साथ यहाँ बात हो रही थी और एक शब्द निकल के आया उस चर्चा में, अहोभाव। जब तक मेरे जीवन में कुछ भी होता रहे या मेरे जीवन में जो भी हो रहा है उसका मेरे भीतर से अहोभाव नहीं निकल रहा, जैसे चाँद के भीतर एक अहोभाव निकला। हाँ, अहोभाव को क्या बोलेंगे इंग्लिश में? ग्रैटिट्यूड। चाँद के जीवन में जो कुछ हो रहा है चाँद उसका ग्रैटिट्यूड अर्पित कर रहा है, दे रहा है सूर्य को, और अपनी कंप्लीशन को और निखार रहा है। फॉर्मूला फिर से यहाँ एक सीक्रेट, फिर से एक सूत्र निकला यहाँ पे, और वो सूत्र ये निकला कि अगर मेरी इनकम्प्लीशन इल्यूजनरी है माना, मगर इस इल्यूजनरी इनकम्प्लीशन को भी हटाया जा सकता है। हाउ?
बाय निरंतर, by, by feeling this sense of अहोभाव continuously, by giving the credited credit of whatever happening in my life to the source continuously. तो जैसे दो तरीके हैं इस, इस पूर्णता को पूरा अनुभव करने के लिए, जीने के लिए, इसमें रम जाने के लिए। या तो बस इतना जान ही लिया जाए कि ओ यस ऑफ कोर्स मैं तो हमेशा से ही पूर्ण हूँ, ये एक इल्यूजनरी अभाव मेरे भीतर कहीं से क्रिएट हो गया, हाँ, ये सपना कहीं से आ गया। या तो ये जान ही लिया जाए, मान ही लिया जाए और यहीं से ऑपरेट किया जाए, जिसको हम बोलें अगर अंग्रेजी में we start to operate from this sense of abundance always. That's one way. But अगर मैं ये डायरेक्ट नहीं कर पा रहा तो इसको करने का एक, इसको, इसको छूने का एक दूसरा तरीका, और वो दूसरा तरीका है अहोभाव का, जो चाँद ने किया कि उसने अपनी हर अचीवमेंट का क्रेडिट लेना बंद कर दिया और वो क्रेडिट सोर्स को देना शुरू कर दिया। और सोर्स कहाँ यहाँ पे? सन को उसने सोर्स बोला, because it's his light. We can start to do the same. रोज निरंतर बहुत सारी घटनाएँ, बहुत सारे इवेंट्स हमारे जीवन में घटते हैं जिसके रहते हमारे भीतर एक अहोभाव जागना चाहिए, एक वावनेस, एक ग्रैटिट्यूड सेंस ऑफ जागनी चाहिए। मगर क्योंकि हमारी दृष्टि इस अभाव पे बनी रहती है हर समय, किसी ना किसी रूप में, क्योंकि हमारी दृष्टि इस अभाव पे बनी रहती है, इसलिए ये, ये अहोभाव दिखता ही नहीं जीवन में, या मैं इस अहोभाव को जीवन में अवतरित ही नहीं होने देता। जब तक ये अहोभाव नहीं आएगा तब तक पूर्णता का एहसास नहीं आएगा, जब तक पूर्णता का एहसास नहीं आएगा अहोभाव नहीं आएगा। ये दोनों जुड़े हुए हैं आपस में। एक से शुरू करूँगा दूसरे पे पहुँच जाऊँगा, कहीं से भी शुरू कर लूँ। Again hard question back to you all of you, क्या दिन में रोज जब ये अहोभाव जैसी चीजें घट रही हैं आपके भीतर और आपके बाहर, do you see that, do you acknowledge that? क्या आप उसका एक एक्नॉलेजमेंट को हिंदी में क्या बोलेंगे, whatever, do you acknowledge that? अगर नहीं तो आपका ये जो इल्यूजन रूपी अभाव है, अकेलापन है, खालीपन है, ये it's like a dense energy, dense dark energy, ये, ये और डेंस होती रहेगी रोज। By the time you reach your old age you will feel much more lack inside, खालीपन और गहरा दिखेगा आपको। होना तो ये चाहिए कि सत्तर अस्सी नब्बे साल के जीवन जीने के बाद व्यक्ति की दृष्टि हो कि मैं भर गया पूरा, in a good way, I am fulfilled with this life. जिंदगी ने इतना दिया मुझे, इतने अनुभव, इतनी खूबसूरत अहोभाव की अवस्थाएँ, आई फील कंप्लीट, फुलफिल्ड।
बट ऐसा तो होता नहीं। As we age, as every day, एक एक दिन जैसे जीवन का बीतता है, मेरा खालीपन और बढ़ रहा है। स्कूल के टाइम पे ऐसा खालीपन मुझे अनुभव नहीं होता था। You remember that we were fulfilled with joy, with dancing around, with running around. जिनके आसपास छोटे बच्चे हैं वो इसको देख सकते हैं। कॉलेज में ऐसा खालीपन अनुभव नहीं होता था। We were too joyous. But जैसे जैसे ज़िंदगी आगे बढ़ रही है हमारी, हम सब की, <laughs> ऐसे ऐसे ये खालीपन और ये, ये इनकम्प्लीशन और डेंस होती जा रही है। और अगर जागे नहीं तो ये और डेंस हो जाएगी। ये जितनी डेंस होगी उतनी तकलीफ देती है, उतना आदमी डरने लगता है, उतना फियर हमारे अंदर बिल्ड होने लगता है, उतनी नेगेटिविटी हमारे अंदर बिल्ड होने लगती है, उतनी उदासी हमारे अंदर बिल्ड होने लगती है। सो एज I said, दो तरीके हैं, या तो जान लें चाँद को देखकर कि वीव ऑलवेज बीन कंप्लीट, हम तो हमेशा से ही पूर्ण हैं। नहीं तो दूसरा तरीका कि जो भी मेरे जीवन में घट रहा है उसके प्रति रोज एक भाव ऑफ अहोभाव, हाँ? एक भाव ऑफ अहोभाव अपने भीतर से महसूस करना शुरू करूं मैं हर चीज़ के प्रति। Again question back, are we feeling that? क्या हम ये अहोभाव फील कर रहे हैं? जीवन ने तो बहुत कुछ दिया है, दे रहा है रोज, और आर वी कंप्लेनिंग? बिकॉज जो जितना लैक में डूबा हुआ है, जो जितना खालीपन में डूबा हुआ है, जिसका खालीपन जितना ज़्यादा इंटेंस है, इल्यूजनरी खालीपन दोस्तों, वो उतना कंप्लेन करेगा जीवन के बारे में। Hard statement, I am sorry, but the truth. फिर से रिपीट करता हूँ, जो जितना अपने खालीपन से भरा हुआ है, ये तो ऑक्सीमोरॉन हो गया, <laughs> जो जितना अपने खालीपन से भरा हुआ है उसको जीवन के प्रति उतनी कंप्लेंट्स होंगी।